नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj khabar कार्यक्रम। क्या देश में भाजपा के अलावा कोई और पार्टी अपनी सरकार नहीं चला पाएगी, या यूं कहें कि कोई भी सरकार वह नहीं चल पाएगी जिसकी सीधी या परोक्ष कमान भाजपा के पास ना हो? हर जगह OperationLotus काम करेगा और उसे जमीन पर उतारने का काम ED या बाकी जांच एजेंसियां करेंगी। कम से कम Jharkhand में जिस तरह से Jharkhand मुक्ति मोर्चा और Congress की जो सरकार चल रही है उसे गिराने के लिए जिस तरह से विधायकों की खरीद फरोख्त का मामला सामने आया है, वह हम सबको Maharashtra की याद ताज़ा करा रहा है। और निश्चित तौर पे हम सब जानते हैं आज की तारीख में कि Maharashtra में क्या हुआ था और किसने किया था। दोस्तों, जब मैं बात कर रही हूं और कह रही हूं कि इस देश में लोकतंत्र की कमान सीधे-सीधे या इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं ED के पास है, तो इससे जुड़ा हुआ एक तथ्य गृह मंत्रालय ने संसद में पेश किया। उन आंकड़ों के मुताबिक 2004 से लेकर 2014 तक ED रेड जो भारत में पड़े उनकी संख्या थी 112। और देखिए 2014 से लेकर 2022 तक, अभी चल ही रहा है 2022, इस दौरान जो ED रेड पड़े हैं उनकी संख्या 3000 से अधिक है और दोषी करार हुए महज 23 लोग, यानी 0.5%। यह आंकड़ा अपने आप में भारतीय लोकतंत्र का वर्तमान काल बहुत अच्छे से बता रहा है। हम सब ने, पूरे देश ने देखा कि Maharashtra का Assam कनेक्शन क्या है। Maharashtra में महाविकास अगाड़ी की सरकार को गिराने के लिए, जिसके मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे थे, उन्हें हटाने के लिए Assam सरकार ने जिस तरह से रेड कारपेट बिछाया, Maharashtra के विधायक भर भर के चार्टर्ड प्लेन में पहले गोवा और फिर Assam ले जाए गए और वहां पर ही फाइनल डील हुई। जब तय हो गया कि वहां सरकार बदल जाएगी, उसके बाद ही विधायक वहां से Maharashtra पहुंचे। यानी Assam बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप देखिए, ये महज इत्तेफाक नहीं हो सकता कि Jharkhand में, Jharkhand से जुड़े जो 3 Congress के विधायक पकड़े गए पश्चिम बंगाल में, उसने साफ कर दिया कि यहां कनेक्शन फिर Assam की तरफ है। दोस्तों, अभी जो शिकायत पत्र हासिल हुआ है उसके हिसाब से इस सरकार को गिराने के लिए जो डील हुई, अभी तो बहुत शुरुआती स्तर पर था। तीन विधायक जिनके बारे में पता चला है कि 10 करोड़ रुपए और नई सरकार में मंत्री पद, ये तीन जो विधायक हैं जिनकी तस्वीर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, तीनों कांग्रेसी विधायक, जमतारा के विधायक इरफान अंसारी, खिरजी के विधायक राजेश कश्यप, कोलीबिरा के विधायक नमन बिक्सल, इन सबको बहुत बड़ी राशि के साथ पश्चिम बंगाल में गिरफ्तार किया गया। अब देखिए, जो पूरा घटनाक्रम हमारे और आपके सामने आया है, इसमें जो अहम डॉक्यूमेंट हमारे सामने आया है वह है जल मंगल सिंह, जो बरमो विधानसभा से Congress के विधायक हैं। उन्होंने जो शिकायत पत्र लिखा है, जो कंप्लेन लेटर लिखा है, उसमें उन्होंने पूरे घटनाक्रम को कुछ हद तक समझाने की कोशिश की है। उन्होंने बताया कि हावड़ा में जो तीन कांग्रेसी विधायक गिरफ्तार हुए, वे उन पर दबाव बना रहे थे कि वह भी वहां आ जाएं और फिर उनकी मुलाकात Assam के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma के साथ होगी। अब आप देखिए कि यहां पर इस शिकायत पत्र में उन्होंने साफ-साफ लिखा है कि इरफान अंसारी ने तो उन्हें यह भी बता दिया था कि जो नई सरकार बनेगी, यानी हेमंत सोरेन की सरकार जब गिर जाएगी, तब इरफान अंसारी को नई सरकार में स्वास्थ्य मंत्री बनाने का प्रस्ताव दिया गया है। अब यहां देखिए कि जो बहुत अहम बात है कि लंबे समय से यह सुगबुगाहट राजनीतिक हलकों में हो रही थी कि Jharkhand की सरकार को गिराने के लिए कुछ वैसा ही किया जा सकता है जैसा Maharashtra में किया गया। और Maharashtra इतना समय हो गया वहां पर सरकार गिरे हुए, और हम सब इंतजार कर रहे हैं कि जो नई सरकार है वह कम से कम अपने कैबिनेट मिनिस्टर्स तो रखे। खाली दो लोग हैं वहां जो सरकार चला रहे हैं। और अब आप देखिए Sanjay Raut को जिस तरह से ED ने गिरफ्तार किया है, उससे मामला बहुत साफ हो गया है कि नवाब मलिक जो हिरासत में हैं, वहां से लेकर अभी तक का जो पूरा सिलसिला Maharashtra में चल रहा है वह बता रहा है कि विपक्ष को किसी भी फॉर्म में, किसी भी रूप में वहां पर खड़े रहने देने के लिए सरकार तैयार नहीं है। हम सब देखते हैं कि एकनाथ शिंदे जब बैठते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में देवेंद्र फडणवीस के साथ, तो किस तरह से देवेंद्र फडणवीस यह बताने में, मौका देने में चूकते नहीं हैं कि दरअसल एकनाथ शिंदे नहीं, कमान उन्हीं के पास है। सबके सामने वह चिट लिखकर पकड़ाते हैं एकनाथ शिंदे को, माइक तक अपने पास रखते हैं। और यह महज इत्तेफाक नहीं है कि सब लोग नजर गड़ाकर देख रहे हैं कि Maharashtra में एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस को आगे रख के जो ऑपरेशन हुआ है वह किस तरफ जाएगा। एक बात जो समझनी बहुत ज़रूरी है कि चाहे वो कर्नाटक हो, मध्य प्रदेश हो, गोवा हो, Maharashtra हो और शायद अब Jharkhand, या फिर जिस तरह से बयान आ रहे हैं पश्चिम बंगाल की सरकार को लेकर, क्योंकि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जिस तरह से भाजपा नेता और सिने अभिनेता Mithun Chakraborty ने घोषणा की कि पश्चिम बंगाल में भी इसी तरह से सरकार का रद्दोबदल किया जा सकता है, इशारा बहुत साफ है कि अब विधायकों की खरीद फरोख्त, विपक्ष की सरकारों को गिराना कोई छुपा हुआ एजेंडा नहीं है, यह खुलकर खेल हो रहा है और शायद यही नया पॉलिटिकल डिकोरम बन चुका है। और अगर हम और आप मिलकर इस क्रोनोलॉजी को समझने की कोशिश करें तो इसकी एक कड़ी Supreme Court को भी छूती है। Supreme Court ने जिस तरह से ED के जो पूरे अधिकार हैं, चाहे वो गिरफ्तारी के हों या बाकी सारे, उन सब पर मुहर लगाई और नागरिकों के अधिकारों को दरकिनार किया, यह सब जो क्रोनोलॉजी है उसी का हिस्सा है। अब सोचिए, क्या ये महज इत्तेफाक है कि ED को गुजरात नहीं दिखता, या यूं कहिए कि शायद ED के लिए या किसी भी जांच एजेंसी के लिए गुजरात को देखना संभव नहीं है? क्या ये महज इत्तेफाक है कि एक ही बंदरगाह जिसका मालिकाना जिस कॉरपोरेट के पास है, वह सब जानते हैं कि मोदी सरकार से उनकी करीबी कितनी है। मुंद्रा पोर्ट, मुंद्रा पोर्ट में सितंबर से लेकर अभी तक जुलाई तक तीन बार बड़ी खेपें ड्रग्स की पकड़ी गई। सितंबर 2021 में 3000 किलो के ड्रग्स पकड़े गए, जिसकी कीमत थी 21,000 करोड़। मई 2022 में 56 किलो के ड्रग्स पकड़े गए, जिसकी कीमत 500 करोड़ रुपए बताई गई। और जुलाई में 75 किलो ड्रग्स पकड़े गए, जिसकी कीमत 375 करोड़ रुपए बताई गई। अब आप देखिए, इस देश में एक ही बंदरगाह पर तीन बार ड्रग्स आते हैं, पकड़े जाते हैं और कहीं कोई कार्रवाई नहीं, कहीं कोई सवाल नहीं। ऐसा लगता है कि देश के युवाओं को नशे में डुबोना राष्ट्रभक्ति का नया मॉडल है, गुजरात का मॉडल है। वहीं पर यह जो कार्टून है यह बहुत कुछ कह रहा है भारतीय लोकतंत्र के बारे में, भारतीय संसद के बारे में, क्योंकि इसमें साफ-साफ कहा गया है कि हमारे पास नंबर हैं, हमें बुलडोजर की जरूरत नहीं है। और जिस तरह से मानसून सत्र में विपक्षी सांसदों को ऐतिहासिक नंबरों के साथ निलंबित किया गया, महंगाई और बाकी किसी पे चर्चा अभी तक नहीं हो पाई है, वह दिखा रहा है कि सत्ता पक्ष के पास जो संख्या है वह बुलडोजर करने के लिए काफी है। दोस्तों, भारतीय राजनीति में चाहे वो संसद हो या विधानसभा या अलग-अलग राज्य, जहां से नफरत और बदले की भावना की खबरें आ रही हैं, वहीं राहत देने वाली खबरें आ रही हैं खेलों से। इस बार राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन इंग्लैंड में हो रहा है और वहां पर भारत ने अभी तक छह पदक जीते हैं। वे सभी वेटलिफ्टिंग में हासिल किए हैं। इनमें तीन गोल्ड मेडल हैं। सोना दिलाने की शुरुआत भारत की जानी मानी वेटलिफ्टर और ओलंपिक मेडलिस्ट मीराबाई चानू ने की और उसके बाद पुरुषों की स्पर्धा में जेरेमी और अंचिता ने भी भारत को गोल्ड मेडल जिताए। इसी के साथ साथ खेल कितने रंगारंग और कितने दिलचस्प हो सकते हैं, इसका उदाहरण Chennai से मिल रहा है। Chennai में भारत पहली बार चेस ओलंपियाड की मेजबानी कर रहा है। इन चवालीसवें चेस ओलंपियाड के लिए तमिलनाडु की राजधानी को जिस तरह से तैयार किया गया, उससे एक बात साफ होता है कि अगर थोड़ी भी रचनात्मकता और कलात्मकता दिखाई जाए तो इस तरह की स्पर्धाओं से आम लोगों को कैसे जोड़ा जा सकता है, कैसे उनकी गेम्स में रुचि जाहिर की जा सकती है, पैदा की जा सकती है। Chennai में अब आप देखिए, यह जो नेपियर ब्रिज है, इसे चेस बोर्ड के रंग में रंग दिया गया। लोगों ने अपने घरों के बाहर भी चेस बोर्ड की रंगोली बनाई है, जिसका चित्र आपको दिखाई दे रहा है। और खेल किस तरह से जो खेलों की थीम होती है वह स्पंदन पैदा करती है। इस चेस ओलंपियाड के लिए A R Rahman ने जो गीत तैयार किया वह निश्चित तौर पर इसका एक बेहतरीन उदाहरण है। और इसमें खिलाड़ी के साथ-साथ जिस तरह से तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने खुद शिरकत की, वह भी दिखाता है कि पूरी राज्य सरकार किस तरह से चेस को, शतरंज को महसूस करती है। चलते-चलते एक झलक उस डांस वीडियो की जो इस ओलंपियाड के लिए तैयार किया गया और इसमें शतरंज के खेल को जिंदा तस्वीर में बदल देने का हुनर पैदा किया गया है। अब आप देखिए कि पुडुकोट्टई की जो कलेक्टर हैं कविता राम, जो खुद एक क्लासिकल डांसर हैं, उन्होंने इस video Chaturangam a dance depiction तैयार करवाया और इसमें तमिलनाडु की कई लोक कलाओं को शामिल किया। देखिए, आनंद लीजिए इस वीडियो का, क्योंकि हम सब सृजन के साथ-साथ ही आगे बढ़ने में विश्वास रखते हैं। शुक्रिया।